Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप? और मैं भी काफ़ी हद तक ठीक हूँ। तो आज मॉर्निंग की मेरी शुरुआत ना गौ माता से हो चुकी है। तो मैं गौ माता को हल्दी और कुमकुम का तिलक लगा के उसे रोटी खिला रही थी। तो आप देख सकते हो गौ माता का छोटा सा बछड़ा भी है उसके साथ। तो ये हर रोज़ आती है, बट आज बहुत ही शुभ दिन है, आज मॉर्निंग में ही आ गई। और अंदर आने के बाद, किचन में आने के बाद मैंने जो है मेरे लिए और खुशी के लिए चाय रख दी है। एक तरफ हो रहे हैं पराठे, आप देख सकते हो। तो मेरी तबीयत इतनी भी अच्छी नहीं है, बहुत ही आ, मतलब फिफ्टी फिफ्टी बोल सकते हो आप। तो आ, मैंने यहाँ पर चाय पराठे बनाए हैं मेरे लिए और खुशी के लिए। तो देख सकते हो आप, ये है मेरा कप और पराठा, और यहाँ पर उसके बगल में ही खुशी का चाय पराठा रखा हुआ है। तो मैं अभी चाय पराठे खाऊंगी, इंजॉय करूंगी। तो किस किस को चाय पराठे पसंद है प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है, आप देख सकते हो। तो ये देखिए बहुत मस्त वाला पराठा बन के रेडी हो चुका है और मैं यहाँ पर खा रही थी चाय पराठे। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि मैंने ना जस्ट नहाया है और मैं नहा के रेडी भी नहीं हुई हूँ। और आप मेरी हालत देख सकते हो, बहुत बुरी लग रही हो ना, बट अभी क्या करें, मॉर्निंग का टाइम है और सुबह सुबह में ना मैंने रात में खाना नहीं खाया था, तो मुझे भूख लग गई थी। मैंने वो जो तुरई आती है उसकी सब्ज़ी बनाई थी रात में, तो वो मुझे पसंद नहीं है, इस वजह से मैंने जो है मॉर्निंग में पराठे बना लिए थे अपने लिए और खुशी के लिए। तो मैं यहाँ जल्दी जल्दी मेरा चाय पराठा फिनिश कर लूँगी। और मुझे चाय के साथ पराठे बहुत ज़्यादा पसंद है। ये सिंपल वाला पराठा है फ्रेंड्स, मतलब कि जो नमक डाल के बनाते हैं वही वाला, और बहुत अच्छा लगता है ये। तो चाय के साथ तो बहुत अच्छा लगता है। और मैं आज आपके साथ मेरी कुछ शॉपिंग शेयर करना चाहती थी, बट वीडियो ना बहुत लंबा हो जाएगा, तो कोई बात नहीं, वो वीडियो मैं कल अपलोड कर दूँगी। तो मुझे ना आ, मेरा बर्थडे पे जो मैंने मतलब गिफ्ट नहीं दिए थे राज के पापा ने, तो अभी मुझे उन्होंने गिफ्ट दिए हैं। तो उन्होंने क्या गिफ्ट दिया है वो आपको कल की वीडियो में पता चल जाएगा, तो तब तक वेट कीजिए, पेशेंस रखिए। तो मैं आपको कल की वीडियो में बताऊंगी और मैं उसके लिए एक स्पेशल वीडियो भी बनाने वाली हूँ। तो अभी मुझे सारा घर का जो क्लीनिंग का काम है ना वो करना है, क्योंकि सारा हम नीचे सोते हैं तो हमारे जो गद्दा वगैरह है वो नीचे ही होते हैं। और आप देख सकते हो कि मैंने जो है गद्दा वगैरह ऊपर रख दिया है और खुशी जो है अब तक उसका चाय पराठा ख़त्म नहीं हुआ है, क्योंकि मैं जब खाने बैठी थी तब वो ब्रश करने चली गई थी और अभी तक उसने नहाया नहीं है, तो सिर्फ मैंने अकेली ने नहाया है। रात चला गया है उसकी दादी के घर। और आप देख सकते हो एट थर्टी होने में है, वो दिखाई दे रहा है घड़ी के अंदर। तो मैंने आज ये जो कुशन होते हैं ना तकिया के, वो भी वॉश करने के लिए निकाल लिए हैं। थोड़े मेले हो चुके थे तो मैंने निकाल लिए हैं और दूसरे नए वाले डालने वाले थे बट मैंने नहीं डाले। मैंने सोचा चलो जाने दो, आज कौन आने वाला है अपने घर। बरसात के सीज़न में तो कोई नहीं आता है तो ये सूख जाएँगे ना तो वही वाले डाल देंगे। और यहाँ पर राज के पापा जो है अपना मोबाइल भी चार्ज नहीं करते हैं। तो उनका मोबाइल भी मुझे ही चार्ज करना होता है तो मैं ही उनका मोबाइल जो है चार्ज करके रखती हूँ। तो बस यही है और ये देखिए मैं यहाँ पर सारा क्लीनिंग वगैरह जो है वो कर रही थी। और मॉर्निंग का टाइम होता है तो हमारे लेडीज़ को वही काम होता है सुबह सुबह में, बस यही काम होता है हमारा, ये करो वो करो, दिन भर काम करते रहो। और हम लेडीज़ का यही होता है कि हमें क्लीनिंग करे बिना भी अच्छा नहीं लगता है, हमारा दिन जो है वही काम करते करते ही गुजर जाता है। तो यहाँ पर खिड़की पर ना बहुत सारी दवाइयाँ इकट्ठा हो गई थी तो मैंने सारा कुछ जो है निकाल लिया था और रख दिया था। तो आप देख सकते हो मैं यहाँ से उठा के वहाँ पर रख रही थी दूसरी तरफ मतलब कि उसकी जगह पे। और मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ करेले की सब्ज़ी, जो भरवा करेले आते हैं वो। तो इन करेलों को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। फिर मैंने इनको ना बीच में से छुरी की सहायता से अच्छे से काट लिए हैं, मतलब कि पॉकेट की तरह हमें बनाना है। तो आप देख सकते हो। और सारे ही मैंने पैकेट के जैसा, मतलब जो पॉकेट होता है ना, उस काइंड ऑफ से मैंने आ, कट कर लिया है। और हमें पूरा नहीं मतलब जो चीरा है ना वो पूरा नहीं करना है, तो सिर्फ थोड़ा सा ही लगाना है ताकि हमारा जो करेला है वो फटे ना। और आप देख सकते हो इसके अंदर जो बीजा है वो मैंने निकाल लिए हैं, वो अच्छे नहीं लगते हैं टेस्ट में, इस वजह से बाकी के लोग नहीं निकालते हैं, बट मैं निकाल लेती हूँ, मुझे नहीं अच्छे लगते। तो अभी ना शाम के साढ़े चार या पाँच बजे होंगे, तो मैं डायरेक्ट आपको शाम को ही मिल रही हूँ। तो ये सारे बीजा निकालने के बाद हमें इन पॉकेट में ना थोड़ा सा नमक भर लेना है ताकि हमें हमारे जो करेले हैं ना फ्रेंड्स वो मतलब अच्छे से गल जाए और कड़वे ना लगे, क्योंकि करेले जो है उनका टेस्ट थोड़ा कड़वा होता है। और मैं जिस काइंड ऑफ से बनाती हूँ ना उस तरह से अगर आप बना के देखोगे तो बिल्कुल भी आपको कड़वे नहीं लगेंगे, बहुत अच्छे और बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं। तो आप देख सकते हो मैंने सारे पॉकेट जो है नमक से भर लिए हैं और मैंने अभी दो तीन घंटे के लिए उसे रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया है। और ये मूंगफली मैंने भून ली है अच्छे से और इन्हें भूनने के बाद इसके जो ऊपर का छिलका है वो रिमूव कर देना है। और ये जो हम कुटनी बोलते हैं इसके अंदर हमें कुटना है इसे, तो मिक्सी में भी चला सकते हैं बट उसमें बारीक हो जाता है, मुझे ज़्यादा बारीक नहीं तो दरदरा अच्छा लगता है।
तो इसमें लहसुन डालना है हमें, ये अच्छे से दरदरा होने के बाद और लहसुन डालने के बाद फिर मैं इसमें डालूँगी। लहसुन भी हमें अच्छे से कूट लेना है, वो अच्छे से बारीक हो जाए इसमें। और ये मसाला मैं रेडी कर रही हूँ तो आप देख सकते हो। तो इसे हमें ज़्यादा बारीक नहीं करना है फ्रेंड्स, दरदरा ही अच्छा लगता है। फिर मैं इसमें डालूँगी दो चम्मच के तकरीबन लाल मिर्च पाउडर और इसमें ज़्यादा कुछ इंग्रेडिएंट्स नहीं डालती हूँ मैं, बस लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालना है और जो गरम मसाला आता है वो डालना है। तो बस इतने ही मसाले डलेंगे, आप देख सकते हो। और हरा धनिया नहीं था मेरे पास, हरा धनिया भी बहुत अच्छा रहता है, इसमें डालना चाहिए, बट नहीं था। तो ये सारा कुछ मैं अच्छे से कूट लूँगी, मैश कर लूँगी, आप देख सकते हो। तो मैंने जो है ये मसाला रेडी कर लिया है कूट के, बहुत अच्छे से हाथों से ही कूटना है हमें। और एक तरफ मैंने जो है गैस पर चढ़ा दिए हैं अपने करेले, तो उनको एक बाफ ले लेनी है हमें। और जो मैंने नमक लगा के रखे थे ना, उसमें सिर्फ एक चम्मच तेल डाल के मैंने कढ़ाई में उनको एक बाफ ले ली है। बाफ लेने से होता ये है कि हमारे जो करेले हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं कुछ इस काइंड ऑफ से। तो आप देख सकते हो बहुत ही सॉफ्ट हो चुके हैं और बहुत मतलब इनका जो कड़वापन है ना वो निकल जाता है फ्रेंड्स। तो इनके अंदर हमने जो मसाला रेडी किया है वो हमें स्टफ़ करते जाना है और सारे के सारे हमें अच्छे से दबा के भर लेने हैं फ्रेंड्स। और ये रेसिपी ना बहुत अच्छी लगती है, बहुत पसंद है हमें। तो मेरे चैनल पर अगर आप न्यू हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और I hope कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो अपने फ्रेंड्स और अपनी फैमिली के साथ भी शेयर कर सकते हो। प्लीज़ गाइस मुझे भी सपोर्ट कीजिए। तो बस इस काइंड ऑफ से हमें अच्छे से भर लेने हैं एक एक करके, आप देख सकते हो मैं एक एक करके सारे के सारे जो है ना भर लूँगी। और फ्रेंड्स मेरा एक नेक्स्ट चैनल भी है सेकंड, तो मराठी चैनल है, प्लीज़ आप उसे भी सपोर्ट कीजिए। मेरे चैनल का नाम है मराठी लेक काव्या, तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप प्लीज़ चेकआउट करके सब्सक्राइब कर दीजिएगा। प्लीज़ यार मेरी इतनी तो मदद कीजिए। तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए। तो ये देखिए मैंने एक एक करके जो है सारे के सारे जो मेरे करेले हैं वो भर लिए हैं। और ये मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी नहीं सॉरी सेवेंटी फाइव परसेंट ये पक चुके हैं। अभी हमें सिर्फ मसाला भरना है और मसाला मतलब स्टफ़ करने के बाद हम इसे और एक बार कढ़ाई में रखेंगे और थोड़ा सा पकने देंगे, ज़्यादा नहीं तो थोड़ा सा ही पकने देना है हमें, क्योंकि ये बहुत अच्छे से पक चुके हैं ऑलरेडी, आप देख सकते हो। तो मैं आज आपके साथ बहुत बहुत कुछ शेयर करना चाहती थी, बट मेरी थोड़ी तबीयत भी ख़राब थी, तो इस वजह से मैंने जो है मैं आज दो वीडियो शूट करने वाली थी फ्रेंड्स, बट नहीं हुआ मुझसे। तो कोई बात नहीं, मुझे बहुत रिक्वेस्ट आ रही है मेकअप का एक वीडियो बनाने के लिए। तो आ, ये जो त्यौहार आ रहे हैं ना, तो उस मतलब कि जो तीज का त्यौहार आ रहा है तो उसके लिए मैं करने वाली हूँ। देखेंगे अभी, वो तो बात की मतलब बा, बाद में करेंगे। तो ये देखिए बीजा निकल गए थे तो वो भी मैंने निकाल लिए हैं और बहुत अच्छे से मैंने स्टफ़ कर लिए हैं सारे के सारे जो मेरे करेले थे वो। और आप प्लीज़ माइंड कीजिएगा, थोड़ा बाहर से वॉइस आ रहा है। यहाँ पर हमारे यहाँ पर ना महिलाएँ जो है वो बाहर बैठ के गप्पे लड़ाती है, तो बस यही है, उनका आवाज़ थोड़ा सा आ जा रहा था। तो आप देख सकते हो मैंने जो है करेले सारे के सारे भर लिए हैं और मैं अभी रखूँगी कढ़ाई में। तो मैं उसी कढ़ाई का यूज करने वाली हूँ फ्रेंड्स, जिस कढ़ाई में मैंने इनको बाफ लिया था, मतलब कि एक बाफ लिया था ना वही कढ़ाई में। तो ये मेरे रेडी है करेले। तो मैंने यही कढ़ाई में डाल दिया है थोड़ा सा ऑयल और उसी ऑयल में मैं छोड़ दूँगी इन करेलों को। और बस एक एक करके हमें रखते जाना है और ऊपर से प्लेट ढक देनी है। बहुत इंस्टेंट और बहुत जल्दी हो जाते हैं ये करेले। सिर्फ हमें तीन चार घंटे इसे पहले नमक लगा के रेडी करना होता है ताकि ये कड़वे ना लगे, बहुत अच्छी तरह से पक जाते हैं। तो मेरे बच्चों को और मुझे और मेरे हस्बैंड को भी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो आई होप कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो ये देखिए गल चुके हैं अच्छे से और हो चुके हैं हमारी करेले की सर सब्जी। तो ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी मुझे प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। और बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं ये देखिए, आपको मैं हाथ से ईजिली तोड़ के दिखाती हूँ। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, न्यू हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, अपना और अपने फैमिली का ख्याल रखिए। Bye bye.